अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज बनने जा रहा है बहुत ही मज़े का Fry beef. बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी बनता है और इतना जूसी और मज़े का होता है कि खा के मज़ा आ जाए। इसकी जो इजी रेसिपी है, आइए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बीफ है मेरे पास, कुछ जो है वो बोनलेस है, थोड़ा सा बोन्स के साथ है। टू इंच का टुकड़ा मैंने अदरक का लिया और थोड़ा सा इसमें साबुत लहसुन जाएगा। वन टीस्पून इसमें सॉल्ट जाएगा और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको गलने के लिए रख देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप पतीली में डाल के रख दें, मैं इसको कुकर में डाल रही हूँ ताकि ये जल्दी से बॉयल हो जाए। इसके साथ ही हम इसका मसाला तैयार कर लेंगे, जिसके लिए मुझे साबुत ज़ीरा चाहिए और साबुत इसमें धनिया जाएगा। ये मैं ज़्यादा बना रही हूँ, इसमें हम सिर्फ वन टेबल स्पून यूज़ करेंगे। इसको ड्राई रोस्ट किया और पीस लिया इन दोनों चीज़ों को। थोड़ा सा हम ड्राई रोस्ट करेंगे, जब खुशबू आना शुरू हुई तो ठंडा करके मैंने इनको पीस लिया है। वन टेबल स्पून बेसन जाएगा। बेसन को हम थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे ताकि जो इसका कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। थोड़ा सा हम इसको भून लेंगे। अच्छी तरह आपने इसको भूनना है। जब ये देखें इसका कलर जब चेंज होना शुरू हो जाए, खुशबू आना शुरू हो जाएगी तो इसको भी हम साथ में निकाल लेंगे। बहुत ही मज़े का इसका मसाला तैयार होगा। बीफ हमारा गल चुका है, मैंने चूल्हा बंद कर दिया है और इसको हम चेक कर लेंगे। बहुत अच्छे से ये गल चुका है। अब जो इसमें थोड़ा सा पानी है इसको हम थोड़ी सी आंच तेज़ करके इसको ड्राई कर लेंगे। कुछ भी इसमें और ज़्यादा कुछ भी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसका हम पानी ड्राई करेंगे और जो साबुत अंदर अदरक है वो मैं निकाल दूँगी। बाकी के स्पाइस जाएंगे इसमें। थोड़ा सा सीजनिंग सॉल्ट डाल रही हूँ, हाफ़ टी स्पून। अगर नहीं है तो सादा नमक ही आप सारा डाल दें। थोड़ा सा इसमें सादा नमक डाल रही हूँ, हाफ़ टी स्पून से कम डाल रही हूँ क्योंकि गोश्त को बॉयल करते हुए भी उसमें नमक डाला था, इसलिए बहुत ज़्यादा नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। हाफ़ टी स्पून पेपरिका पाउडर जाएगा इसमें। थोड़ा सा इसमें तंदूरी कलर जाएगा, टू पिंच के जितना। इससे बहुत अच्छा कलर आएगा इसमें। इसके साथ ही थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ, half tea spoon. Half tea spoon इसमें लाल मिर्च पाउडर जाएगा। थोड़ा सा मैं इसमें हाफ़ टी स्पून से भी कम मैं इसमें लहसुन पाउडर डाल रही हूँ। और ये थोड़ा सा विनीगर डाल दिया मैंने वन टेबल स्पून, एक अंडा। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब जो गोश्त मैंने बॉयल कर लिया था उसको हम निकाल लेंगे। इसमें थोड़ा सा मैं इसमें पुदीना डाल रही हूँ, इसके साथ बहुत अच्छी खुशबू आएगी, टेस्ट भी अच्छा आएगा। बिल्कुल थोड़ा सा है, उसको हाथ से आप तोड़ लें। टू से थ्री टेबल स्पून इसमें योगर्ट का जाएगा। ये सारी चीज़ें डाल के हम अच्छे से इसकी मैरिनेशन कर लेंगे और एक घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए इसको मैं फ्रिज में रख दूँगी। उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे ताकि जो मसाला है वो इसके अंदर अच्छे से एब्ज़ॉर्ब हो जाए। तकरीबन एक घंटे के बाद तवे पे आप बटर डाल दें और बटर डालने के साथ ही जैसे ही बटर मेल्टेड हो चुका है, इस पे आपने वन बाय वन सारे बीफ की बोटियाँ जो हैं वो डालनी हैं और जैसे ही एक कलर, एक साइड से इसका कलर चेंज होगा, आपने इसकी साइड चेंज करते जाना है और इसी तरह हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे तवे पे। बहुत अच्छी तरह आपने इसको फ्राई करना है और मीडियम हीट पे ये सारी कुकिंग मैं करूँगी, बहुत ज़्यादा तेज़ आग पे नहीं करना। बहुत मज़े का और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इस रेसिपी से आप बनाइएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। बहुत ही मज़े की ये बनती हैं। किसी भी अपनी पसंद की चटनी के साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। आप चाहें तो इसको नान के साथ खाएं या फिर ऐसे ही खा लें। इसी तरह हम बाकी का बीफ भी जो है वो वन बाय वन हम बना लेंगे। बहुत ही मज़े का हमारा स्पाइसी सा बीफ तैयार है। बहुत ही मज़े का, जूसी सा और सॉफ्ट ये बनता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।